जय हिंद दोस्तों, Udcra में आपका स्वागत है। दोस्तों अभी हम बात करेंगे टाटा IPL 2023 के अगले मुकाबले की, जो कि गुजरात और हैदराबाद के बीच खेला जाएगा। अब दोस्तों इस वाले मैच में क्या रहेगी हमारी Team, जो कि स्मॉल लीग्स की और ग्रैंड लीग के लिए वो कौन-कौन से प्लेयर होंगे, है ना, जो आपको जीएल जिता सकते हैं इस वाले गेम के अंदर, तो सारा कुछ जानेंगे वीडियो पे। अब दोस्तों वीडियो को कोई छोड़ के मत जाना, क्योंकि सारा कुछ आपसे डिस्कस करेंगे, Pitch Report भी जानेंगे, है ना। ये मैच अब I think Ahmedabad में खेला जाएगा, ठीक है सर। अहमदाबाद यानी कि नरेंद्र मोदी स्टेडियम की Pitch Report क्या रहेगी ये भी वीडियो में जानेंगे, है ना। तो कोई भी वीडियो को छोड़ के मत जाना। बाकी सबसे ज़रूरी चीज़ हमारा टेलीग्राम दोस्तों, जिन्होंने भी हमारा टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया ना, टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, जहाँ पे 45,400 से भी ज़्यादा लोग हमसे जुड़े हुए हैं। टेलीग्राम का लिंक दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। कैसे ज्वाइन करना है अभी आपको बताते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे ना वीडियो के अंदर ही आपको फाइनल Team मिलती है। अब जब बेल का आइकन दिखेगा ना, इस पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ से ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा। अब इससे होगा क्या, जब भी हमारी कोई प्राइम वीडियो अपलोड होगी ना, उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। और वीडियो के अंदर फाइनल Team ही रहती है, है ना, मेरी ऑलमोस्ट फाइनल Team जो कि आपको वीडियो के अंदर मिलती है। तो ये फ़ायदा है ना। तो लाइक कर देना, एक प्यारा सा कमेंट कर देना। हालांकि टेलीग्राम से जुड़ने के लिए दोस्तों टाइटल पे क्लिक कीजिए। अब इसके बाद ये देखिए हमारा टेलीग्राम का लिंक आपको यहाँ पे मिल जाएगा, सिंपली क्लिक कीजिएगा और आप सीधे ही टेलीग्राम पे पहुँच जाओगे, है ना। कितना आसान है दोस्तों, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, एक भी रुपये देने की ज़रूरत नहीं है। बाकी आगे अपना बात करें तो यहाँ पे ना ओपन करेंगे, क्रिकबज पे भी चलेंगे, जानेंगे Pitch Report क्या रहेगी इस वाले मैच में। तो ये देखिए दोस्तों, फिल्टर लगा के रखेंगे गुजरात की साइड, ठीक है। अब दोस्तों ओपन करेंगे अपना क्रिकबज। क्रिकबज कहाँ गया यार, देखिए ये पड़ा दोस्तों, लास्ट पे आ गया। अब दोस्तों यहाँ से देखिए 62nd मुकाबला यहाँ पे अहमदाबाद के अंदर गुजरात टाइटंस बनाम Sunrisers Hyderabad. तो ओपन करेंगे। अब यहाँ से दोस्तों सबसे पहले तो प्लेइंग 11 देखें। तो गुजरात की अगर बात करें जिसमें कि साहा है, शुभमन गिल हैं, विजय शंकर हैं, हार्दिक पांड्या है जो कि Team के कैप्टन, डेविड मिलर, राहुल तेवतिया, अभिनव मनोहर, मोहित शर्मा, राशिद खान, मोहम्मद शमी, नूर अहमद, ठीक है। वहीं अगर बात करें हैदराबाद की, तो इसके अंदर दोस्तों अभिषेक है, अनमोलप्रीत सिंह है, राहुल त्रिपाठी है, एदन मार्कराम है, एनरी क्लासेन है, Glenn Phillips, Abdul Samad, T Natarajan, Mayank Markande, Bhuvneshwar, इसके अलावा फजल हक फारूकी। अब उससे पहले दोस्तों आपको एक चीज़ दिखाऊं, दोनों ही Team के हेड टू हेड रिकॉर्ड की अगर मैं बात करूँ ना, तो इस सीज़न के एक एक गेम दोनों ने जीता हुआ है, है ना। गुजरात ने एक जीता है और SRH ने भी एक जीता है। अब मज़े की बात पता है क्या है दोस्तों, मुकाबला अपना बराबरी का है क्योंकि दोनों ने आमने सामने एक एक मैच जीते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे देखिए, एक तो Team कहाँ पे है, आसमान पे है, एक एक Team कहाँ दोस्तों, ज़मीन पे है, ठीक है, ये फ़र्क है। सो Team कोशिश करना आप, मुझे ऐसा लग रहा है गुजरात टाइटंस दोस्तों, है ना, ये वाला मैच जीत के जाएगी। बाकी अब क्या होगा वो तो देखना ही पड़ेगा, है ना, आगे आपको पता लगेगा मैच में। बाकी एक Team आप जीएल वगैरह खेलते हो ना तो गुजरात टाइटंस के फेवर में बनाना। अब यहाँ से अगर बात करें नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद की, तो बैटिंग के लिए दोस्तों बहुत सही पिच है, है ना। अपना पेसर्स को यहाँ पे एक्स्ट्रा बाउंस मिलता है। आपने देखा होगा यहाँ लास्ट के कुछ मैचेस हुए हैं, एक मैच ऐसा हुआ था जो कि I think Delhi के साथ हुआ था, है ना। अब उस वाले मैच में दोस्तों विकेट काफ़ी स्लो रहा, जिसकी वजह से रन्स भी आपको 120-30 ही दिखे थे। अमूमन यहाँ पे रन्स बनते हैं 170 से 200 के समथिंग तक रन्स बनते हैं दोस्तों इस वाले स्टेडियम के अंदर। बैटिंग को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती है। इसके अलावा बॉलिंग डिपार्टमेंट में बात करें तो पेसर, क्योंकि उनको एक्स्ट्रा बाउंस मिलता है, ठीक है। तो ये overall pitch report, final pitch report ना आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम पे आफ्टर टॉस, है ना। सो ये चीज़ माइंड में रखना आप लोग। अब दोस्तों वीडियो ज़्यादा लंबी तो बननी बनेगी नहीं, है ना। तो सबसे पहले ओपन करेंगे प्लेइंग 11, या फिर इनका अगर एक लास्ट गेम देखें ना जीटी का, कोई भी वीडियो छोड़ के मत जाना दोस्तों, 10 मिनट की वीडियो बनेगी। तो यहाँ पे अगर तो देखो अपना, क्या बात है दोस्तों, ये तो फिर से ओपन हो गया, कोई बात नहीं, अगेन ओपन करेंगे, क्रिएट Team पे चलेंगे, फिल्टर लगाएंगे। तो आगे स्टैट्स अगर ओपन करें, ओवरऑल बढ़िया है। बंदा कहाँ पे बॉलिंग अपना बैटिंग करेगा, ओपनिंग पे आएगा दोस्तों शुभमन गिल के साथ, है ना, आपके सामने है ये देखिए। इसके अलावा विजय शंकर है, हार्दिक पांड्या आई थिंक, हालांकि अमूमन वन डाउन पे ही बैटिंग कराते हैं, कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है।
तो एक तो रिद्धिमान साहा, जो कि मुझे लग रहा है ऐसा कि इस वाले गेम में ना कुछ बड़ा स्कोर कर जाए, ठीक है। सो शाह मेरी Team में नज़र आ जाएंगे आपको। एक Team जीएल की एक Team में इनको कैप्टन ज़रूर बना के चलना, है ना। इसके अलावा शुभमन गिल ओपनिंग पे आएंगे। फॉर्म अगर इनकी देखी जाए तो ओवरऑल तो ठीक ठाक है, है ना। होम ग्राउंड पे मैच खेलेंगे। और मैं पहले भी बता दिया था वीडियो के स्टार्टिंग में कि दोस्तों टीम्स जो बनेगी ना वो दोस्तों जीटी के फेवर में बनेगी। सो हार्दिक पांड्या जो कि Team के कैप्टन, इनको भी लिया जाएगा। बाकी हमने टॉप के तीनों प्लेयर लिए हैं। अब नीचे के साइड की अगर बात करें यानी कि बॉलिंग डिपार्टमेंट की, तो थोड़ा सा डिटेल्स में जाएंगे। अब जिसमें कि दोस्तों शमी है, राशिद है, नूर अहमद है, अलजारी, मोहित शर्मा। क्या बात है दोस्तों। डिटेल थोड़ा सा अगर डिटेल्स में देखें तो अलजारी, मोहम्मद शमी, इसके अलावा मोहित और राशिद आपको डेथ के ओवर्स में नज़र आ जाएंगे। पावर प्ले की अगर बात करें तो शमी है, इसके अलावा मोहित शर्मा, एक आधा ओवर राशिद खान, कोई दिक्कत वाली बात नहीं दोस्तों। शमी, राशिद इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, है ना। अब यहाँ पे देखिए, एक तो मैं जाऊँगा नूर अहमद के साथ, दूसरा दोस्तों मोहित शर्मा। दोस्तों मोहित शर्मा, ठीक है। कितने प्लेयर हो गए? सात प्लेयर हो गए दोस्तों इनके साइड से, ठीक है। अब अगर आगे देखें, वैसे आपको मैं एक बात बताऊं तो मैंने लिए हैं दोनों ओपनर और एक वन डाउन वाला प्लेयर। इसके अलावा डेविड मिलर, जीएल में हाईली सजेस्ट करूंगा डेविड मिलर को ट्राई कर लेना, क्योंकि मैंने मिडल ऑर्डर का यहाँ प्लेयर नहीं लिया है, ठीक है। बाकी SRH का अगर बात करें ना, SRH के साइड की लास्ट वाला गेम हार के आ रहे हैं दोस्तों ये, तो अभिषेक हैं, अनमोल अन, ना क्या नाम है दोस्तों इनका, अनमोल प्रीत सिंह, है ना। ये है ना, लास्ट के गेम में चल गए थे, लेकिन अगर मैं आपको दिखाऊं ना, कहाँ गया ये दोस्तों, विकेट कीपिंग में ये देखिए आपके सामने है, है ना। तो इस वजह से दोस्तों अनमोल प्रीत ना अभी के लिए इम्पॉर्टेंट नहीं है। क्लासन को मैं रख सकता हूँ, क्लासन के साथ कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिनिशिंग कराएंगे, हालांकि उनके नीचे एक और फिनिशर है जो कि ग्लेन फिलिप्स है, अब्दुल सामद है, ठीक है। टॉप में अगर बताऊँ तो अभिषेक त्रिपाठी और मार्करम, ये तीन प्लेयर इंपॉर्टेंट हैं। तो त्रिपाठी, अभिषेक और मार्कराम, इनकी बॉलिंग की अगर बात करूं तो दोस्तों मैं आज कुछ अलग मूड पे हूं, ठीक है। मेरी Team अगर आप देखो तो बॉलिंग पूरी मेरी जीटी की है तो और मैं इसी Team के साथ जाने वाला हूँ। बाकी आप चेंज कर सकते हो, वो चेंज क्या है, नूर अहमद या अपना मोहित शर्मा की जगह ना आप यहाँ से ले लो बॉलिंग से नटराजन, भुवी, दोनों में से कोई एक, है ना। ये चेंज आप अपने लेवल पे कर सकते हो दोस्तों। सीवीसी की बात करें तो सीवीसी कौन बनने वाला है, माइंड लगाइए, लाइक कर दीजिए, फिर आपको मैं सीवीसी बताता हूँ। तो सीवीसी दोस्तों मेरे जो रहेंगे ना वो इन दोनों के बीच में रहेंगे। आप रिवर्स भी कर सकते हो, हार्दिक पांड्या को कैप्टन, शुभमन गिल को वाइस कैप्टन बना सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये मेरी फाइनल Team रहेगी। बाकी जीएल की Team मिलेगी आपको कहाँ पे, टेलीग्राम पे दोस्तों, टेलीग्राम पे, है ना। जिन्होंने भी ज्वाइन नहीं किया टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा है। और ये मेरी फाइनल Team आप देख सकते हो, है ना। बाकी वीडियो कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताना। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पे, धन्यवाद।